हेलो दोस्तों, कैसे हैं? आज हम लोग क्षेत्रमिति का एक सेक्शन और आगे बढ़ेंगे दोस्त। कुछ लोगों का कमेंट्स था कि हम लोग Circle पे कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन दें, तो आज हम आपको Circle के बारे में थोड़ा सा बताएंगे। समझने की कोशिश कीजिएगा, चीज़ बहुत सिंपल है, थोड़ा सा समझेंगे तो और मज़ा आएगा। ठीक है, हम लोग mensuration का दो चार ऑलरेडी वीडियो बना चुके हैं, part one, part two, part three, उसका प्रैक्टिस भी हम लोग कर रहे हैं। आज हम लोग Circle सीखेंगे दोस्त, वृत्त। इसका एक बेसिक कॉन्सेप्ट है दोस्त, Circle होता क्या है, वृत्त होता क्या है। जैसे अगर हम बात करें, यहाँ पर आप देखेंगे ये एक Circle है, वृत्त है। तो ये वृत्त होता क्या है? वृत्त जो होता है इसके इसको सेंटर बोलते हैं, ठीक है, इसको ओ बोलते हैं। Circle जो होता है बिंदुओं का एक सर्टेन पैटर्न, एक निश्चित दूरी से एक सजा हुआ एक आकृति होता है। मतलब किसी एक पॉइंट से एक सर्टेन डिस्टेंस पे बिंदुओं का समूह होता है, कलेक्शन ऑफ डॉट्स। अगर इसको हम ऐसे करें, अगर ऐसे से डॉट डॉट करते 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 एक सर्टेन ऐसा पैटर्न बन जाए ऐसे, लेकिन हाँ यहाँ से किसी एक पॉइंट से सबकी दूरी समान होनी चाहिए, ये ध्यान रखना है। किसी एक पॉइंट से ये जितने भी डॉट्स हैं सबकी दूरी समान होनी चाहिए, और इस आकृति को हम लोग वृत्त बोलते हैं, जो एक डिस्क टाइप का होता है। ठीक है, ओ को सेंटर बोलते हैं इसलिए कि ओ से इस पूरे लाइन की जो दूरी है वो समान होगी, इसलिए को सेंटर बोलते हैं, केंद्र बोलते हैं। यहाँ से जो ये डिस्टेंस है इस Circle पर मान लेते हैं P है, तो OP को हम लोग रेडियस बोलते हैं दोस्त, जिसको हम लोग त्रिज्या बोलते हैं, त्रिज्या बोलते हैं, रेडियस है जिसको हम लोग त्रिज्या बोलते हैं। एक लाइन जो है इस सेंटर से होते हुए गुजरती है, मान लेते हैं ये पी क्यू, ये पी था तो ये ए बी मान लेते हैं इसको, तो, तो ए बी जो होगा ये क्या होगा, डायमीटर होगा। इसको हम लोग व्यास बोलते हैं दोस्त, इसको हम लोग व्यास बोलते हैं। मतलब वह लाइन जो सेंटर से होकर गुजरे और वृत्त के किसी दो बिंदुओं पर मिले, सेंटर से होकर जाने वाली रेखा और वृत्त के किसी दो पॉइंट पर टच करे, उस लाइन को हम लोग व्यास बोलते हैं। इसका मतलब क्या हो गया, यहाँ से यहाँ की दूरी ये क्या है, अगर इतना दूर पकड़ें तो ये हमारा रेडियस है, अगर रेडियस को हम आर बोलें तो ये भी हमारा आर है और ये भी हमारा आर होगा, क्योंकि ये भी रेडियस है, ये भी रेडियस है और ये भी रेडियस है। तो यानी एक व्यास जो होता है, व्यास को हम लोग डी से इंडिकेट करते हैं। डी बराबर क्या हो जाएगा, आर प्लस आर बोले तो टू आर, यानी कि डी बराबर टू आर हो गया। आप चाहें तो आर बराबर डी बाई टू भी बोल सकते हैं, आपको जैसी इच्छा आप वैसे बोलें, ठीक है। अब इसमें थोड़ा-थोड़ा चीज़ हम लोग और सीखेंगे, इसमें थोड़ा-थोड़ा और सीखेंगे। हम लोग अभी सीखे रेडियस किसको बोलते हैं, डायमीटर किसको बोलते हैं। अब एक वर्ड और आता है जिसको कि हम लोग chord बोलते हैं। जैसे आ, एक आ, इसी Circle को हम लोग अब बढ़िया से ड्रॉ कर लेते हैं, ठीक है। ये जो Circle है ये हमारा रेडी सेंटर है, तो इसका कोई भी दो पॉइंट को मिलाने वाली रेखा Circle के, Circle के इस जो आउटर बाउंड्री है, Circle का जो बाउंड्री है, बाउंड्री के किसी भी दो पॉइंट को मिलाने वाली रेखा को हम लोग क्या बोलते हैं दोस्त, जीवा बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको, जीवा बोलते हैं, जीवा। इसको chord भी बोलते हैं दोस्त, chord बोलते हैं इसको, ठीक है, जीवा बोलते हैं। तो जीवा हमारा कैसे भी हो सकता है, छोटा भी हो सकता है, बड़ा भी हो सकता है। मतलब ये भी हमारा जीवा है, इतना छोटा हो गया, ये भी हमारा जीवा है, ये भी हमारा जीवा है, ये भी हमारा जीवा है, सब हमारा जीवा है दोस्त। यानी कि Circle के किसी भी दो पॉइंट को मिलाने वाली रेखा को हम लोग chord बोलते हैं। क्लियर है? यानी कि chord जो होता है किसी भी Circle को दो भाग में बांट देता है। क्लियर है? एक चीज और समझ में आता है, आप हमसे पूछेंगे कि सर ये जो डायमीटर है क्या ये भी एक chord है? हाँ, डायमीटर भी chord है। तो इसके लिए क्या होता है, हमारे एग्जाम में फिल इन द ब्लैंक्स में या ट्रू फॉल्स में या किसी भी तरह का क्वेश्चन एमसीक्यू वगैरह में आता है कि the longest chord of a circle, तो क्या हम उसका आंसर देंगे? डायमीटर। क्यों? डायमीटर भी तो दो पॉइंट को टच कर रहा है, लेकिन कंडीशन क्या है डायमीटर में और अदर chord में? अदर chord में जो chord है वो किसी भी दो पॉइंट पर कहीं से भी गुजरता हुआ जाकर मिल जाता है, बट जो डायमीटर होता है उसको सेंटर से होकर गुजरना कंपलसरी होता है दोस्त। यानी वह रेखा, वह लाइन जो Circle के किसी दो पॉइंट को सेंटर से होकर गुजरती हो और टच करती हो, सेंटर से होकर गुजरे और दोनों पॉइंट को टच करे, उसको हम लोग chord बोलते हैं, डायमीटर बोलते हैं, यानी कि diameter is the longest chord. Stick करके आप क्या नोट्स बना लेंगे, diameter is the longest chord आप लिख सकते हैं। डायमीटर जो होता है हमारा लॉन्गेस्ट chord होता है, या बिगेस्ट, जो भी आपको मन करे बोले, सबसे लंबा chord होता है किसी भी Circle का, ऑफ अ Circle. ठीक है, diameter is the longest chord of a circle, हम लोग ऐसा इसको बोलते हैं। अब बात करते हैं ये जीवा जो है, जैसे मान लेते हैं ये Circle है, ठीक है, Circle का अगर ये मान लेते हैं जीवा है, तो Circle का ये जो जीवा है, ये जो chord है, ये Circle को दो भाग में बांट देता है। क्लियर है? Circle को दो भाग में बांटता है। एक जो नीचे वाला आप देख रहे होंगे छोटा दिख रहा होगा आपको, इसको हम सैड कर, शेडेड कर देते हैं, तो जो शेडेड पोर्शन है छोटा दिख रहा है, और जो बिना शेड का है, प्लेन है, वो हमारा बड़ा दिख रहा है। तो इसको क्या बोलते हैं? वृत्तखंड बोलते हैं दोस्त। क्या बोलते हैं? वृत्तखंड। इसको बोलते हैं लघु वृत्तखंड, इसको बोलते हैं दीर्घ वृत्तखंड, इसको बोलते हैं दीर्घ वृत्तखंड, इसको बोलते हैं लघु वृत्तखंड, लघु वृत्तखंड। दोस्त इसको इंग्लिश में बोलते हैं मेजर segment, इसको बोलते हैं माइनर segment. ठीक है, इसको क्या बोलते हैं? मेजर segment, इसको क्या बोलते हैं दोस्त? Minor segment. बड़े वाले को मेजर हम लोग जानते हैं, मेजर मतलब बड़ा होता है, segment मतलब होता है वृत्तखंड। मेजर segment मतलब दीर्घ वृत्तखंड और माइनर segment मतलब लघु वृत्तखंड। छोटा जो होगा उसको लघु बोलेंगे और जो बड़ा होगा उसको दीर्घ बोलेंगे। ऐसे भी हम लोग हिंदी में ऐसे ही बोलते हैं। इसको बोलते हैं मेजर segment, इसको बोलते हैं माइनर segment. क्लियर है दोस्त? एक चीज और हम समझेंगे यहां पर, जो डायमीटर होता है, जो डायमीटर होता है ये भी एक Circle को दो बराबर बराबर segment में बांटता है। एक यहां पर देखेंगे, ये जो हमारा Circle है, अगर इसको हम डायमीटर समझें, ये अगर मेरा ए बी डायमीटर है, तो ये जो डायमीटर होगा इस Circle को दो बराबर बराबर segment में बांटता है। ठीक है, यानी कि ये भी जो segment होगा और ये जो segment होगा, इसको segment को अगर मान लेते हैं P segment है और ये Q segment है, तो P is equal to Q होगा, ठीक है। यानी कि हमारा डायमीटर जो होता है इस पूरे Circle को दो भाग में बांट देता है, तो इसको हम लोग क्या बोल देंगे, सेमी Circle. आधा आधा हो गया ना, सेमी मतलब आधा होता है, तब ये क्या बन जाता है हमारा, ये इसको बोलते हैं सेमी Circle दोस्त, सेमी Circle. ये भी हमारा क्या कहलाएगा, सेमी Circle. सेमी Circle को हम लोग क्या बोलते हैं, अर्धवृत्त बोलते हैं दोस्त। अर्ध कैसे लिखते हैं ऐसे, अर्धवृत्त। थोड़ा ध्यान रखिएगा दोस्त, आप लोग सही से पढ़िएगा, हम ऐसे लिख देते हैं, अर्धवृत्त बोलते हैं दोस्त इसको, ठीक है। अर्धवृत्त हो गया, यहां तक कोई दिक्कत नहीं है। इसको हम लोग मेजर segment बोलेंगे, जो सैडेड पोर्शन है इसको हम लोग लघु वृत्तखंड बोलते हैं, इसको माइनर segment, इसको मेजर segment. यहां तक क्लियर है दोस्त? चलिए ठीक है। अब एक चीज और होता है, अब थोड़ा इसको साफ कर देते हैं, थोड़ा ज्यादा अब गंदा हो जाएगा दोस्त। अब इसके बाद क्या है, हम लोग थोड़ा सा और चीज सीखेंगे। जैसे अब हम लोग अगला चीज जो सीखने जा रहे हैं वो सीखेंगे sector, ठीक है। Sector क्या होता है, सोच के देखिए, sector क्या होता है। Sector होगा जब कोई Circle में, जब कोई Circle में त्रिज्या, Sector का हिंदी क्या होता है, त्रिज्य खंड होता है, यानी कि त्रिज्या जब कोई Circle का एक टुकड़ा करेगी, तो टुकड़ा कैसे करेगी दोस्त, जैसे अगर हम यहां देखें, एक Circle बनाते हैं, Circle बन गया, Circle में ये क्या है, सेंटर है। अब ये कोई एक त्रिज्या ऐसे होगी, एक त्रिज्या ऐसे होगी, ठीक है, त्रिज्या है। तो ये त्रिज्या क्या की है, इस पूरे Circle को दो टुकड़े में बांट दी ना, एक टुकड़ा हो गया ये सैडेड पोर्शन मान लेते हैं, सैडेड पोर्शन हो गया ये एक टुकड़ा, और जो अनसैडेड है, जो सैडेड नहीं है, सादा वाला जो हिस्सा है, वो हमारा एक दूसरा टुकड़ा हो गया। तो ये Circle का जो ये टुकड़ा जो है, जो सैडेड पोर्शन है, इसको हम लोग क्या बोल देते हैं दोस्त, इसको बोल देते हैं माइनर, इसको बोलते हैं मेजर, इसको बोल देते हैं Sector, इसको बोल देते हैं Sector. इसको हिंदी में क्या बोलेंगे, दीर्घ त्रिज्य खंड, त्रिज्य खंड। इसको क्या बोल देते हैं दोस्त, लघु त्रिज्य खंड, मतलब ये जो अनशेडेड पोर्शन है ये तो बड़ा है ना, देखिए ये तो एक टुकड़ा है, ये क्या है, पूरा बड़ा है। जो बड़ा होता है उसको मेजर sector बोल देंगे, दीर्घ त्रिज्यीय खंड बोल देंगे। और जो ये छोटा वाला पोर्शन है, जो शेडेड पोर्शन है, इसको हम लोग माइनर segment बोलेंगे, माइनर सॉरी segment बोल रहे हैं, माइनर sector बोलेंगे, इसको लघु त्रिज्यीय खंड बोलते हैं। तो अगर कोई आपसे पूछता है कि लघु त्रिज्यीय खंड कैसे बनता है या त्रिज्यीय खंड कैसे बनता है, तो आप क्या बोलेंगे, किसी भी Circle में दो त्रिज्या और एक आर्क, तीन चीज है दोस्त, दो त्रिज्या और एक आर्क। तो आप बोलेंगे आर्क सर, यस, इसको हम लोग आर्क बोलते हैं। आर्क मतलब चाप बोलते हैं। मतलब एक जो Circle होता है, एक जो Circle होता है इस तरह के चाप से पूरा घिरा होता है, जिसको कि हम लोग परिधि बोलते हैं। इसकी बाउंड्री को, Circle के जो बाउंड्री है इसको हम लोग परिधि बोलते हैं। इसको क्या बोलते हैं, परिधि बोलते हैं दोस्त। इस पूरे एक Circle को पूरा एक चक्कर लगा देंगे ना, ये हमारा परिधि कहलाता है, ठीक है। तो ये जो टुकड़ा निकला तो एक आर्क का टुकड़ा है, अगर इसको हम अलग से बनाएँ तो कुछ ऐसा करके हमको दिख रहा है ना दोस्त। तो ये क्या है हमारा, ये हमारा रेडियस है और ये हमारा क्या है, आर्क है, जिसको हम लोग चाप बोलते हैं दोस्त। तो इस तरह से जो घिरा हुआ क्षेत्र होता है इसको हम लोग त्रिज्यखंड, त्रिज्या से बनाया हुआ टुकड़ा देखे होंगे हम लोग केक खाते हैं या फिर पिज्जा खाते हैं तो पिज्जा में जैसे काट के निकालता है ना, केक भी हम लोग काट के निकालते हैं, तो जो टुकड़ा निकालते हैं दैट टुकड़ा is what, that is minor sector. वो माइनर sector हम लोग खाते हैं केक का या फिर पिज्जा का, ठीक है। तो ये हम हो गया हमारा माइनर sector, और ये जो बड़ा वाला हिस्सा जो बचता है मेजर sector बोलते हैं इसको। यहां तक में कोई दिक्कत है दोस्त? चलिए अब आगे थोड़ा पढ़ लेते हैं। अब थोड़ा सा कुछ इसका फॉर्मूला में कुछ हम लोग घुसते हैं दोस्त, कैसे इसका फॉर्मूला हम लोग बनाते हैं। चलिए अब इसका फॉर्मूला में हम लोग आ रहे हैं, यहां तक तो कोई दिक्कत नहीं होगा। चलिए अब थोड़ा सा हम लोग अब फॉर्मूला में आते हैं दोस्त, क्योंकि जब हम लोग, अ, एग्जाम में क्वेश्चन आता है तो हम लोग तो चीज़ तो समझना ज़रूरी है, अब इसको बनाना भी ज़रूरी है दोस्त। कैसे इसको हम लोग सॉल्व करेंगे क्वेश्चन जब आएगा एग्जाम में। तो अब देखिए एग्जाम में जब क्वेश्चन आता है तो उसको समझने के लिए थोड़ा सा कॉन्सेप्ट हम लोग ले लें। ये Circle है, यहाँ तक में तो कोई दिक्कत नहीं है, Circle है, ये हमारा सेंटर है, ये हमारा रेडियस है, रेडियस को आर मान लेते हैं, ठीक है, ये पॉइंट को पी मान लेते हैं, यानी कि O P is equal to R, ये गिवन है, ये क्या है मेरा गिवन है दोस्त, दिया हुआ है। तो इसका सरकमफ्रेंस यानी पेरीमीटर, पेरीमीटर को हम लोग Circle में क्या बोल देते हैं? सरकमफ्रेंस बोलते हैं। ठीक है, मतलब उसका boundary, outer boundary, outer boundary. याद होगा हम लोग जब पढ़े थे, हम लोग अपना क्षेत्रमिति का जो पहला सेक्शन शुरू किए थे उसमें पेरीमीटर पढ़े थे। आपको उसमें आपका डिफिनीशन याद है हम लोग क्या बोले थे? डिफिनीशन तो बहुत सारे किताबों में अलग-अलग लिखा रहता है दोस्त, जो हम लोग समझते हैं, जिससे कि आप किसी भी, किसी भी ज्योमेट्रिकल फिगर में आप इसको फिट कर सकते हैं। क्या हम लोग पढ़े थे, अगर आपको याद होगा तो आप देख लीजिएगा एक बार, आईबॉल में हम डाल देंगे यहाँ पे, लेकिन हम आपको बता देते हैं वो क्या था। The length of, total length of outer boundary of any geometrical figure. किसी भी तरह का ज्योमेट्रिकल फिगर का आउटर बाउंड्री का जो टोटल लेंथ होता है that is known as perimeter. तो यहां पर आउटर बाउंड्री क्या है मेरा, ये पूरा आर्क है, कंप्लीट आर्क, कंप्लीट आर्क, ये क्या है मेरा आउटर बाउंड्री है। इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, पेरीमीटर बोलते हैं, या हम लोग Circle में उसी पेरीमीटर को सरकमफ्रेंस बोलते हैं। ठीक है, तो परिधि की लंबाई क्या बोलेंगे उसको, परिधि की लंबाई यानी कि सरकमफ्रेंस यानी कि पेरीमीटर कितना होता है, टू पाई आर होता है। सरकम, सरकमफ्रेंस या इसको पेरीमीटर बोलिए या इसको परिधि बोलिए, जैसे आपको मर्जी है। आप बोल सकते हैं हिंदी में परिधि बोलते हैं, सरकमफ्रेंस बोलते हैं, पेरीमीटर बोलते हैं। ये क्या होता है, टू पाई आर होता है। क्लियर है। इसका एरिया कितना होता है, एरिया बराबर होता है पाई आर square होता है, पाई आर square होता है। इसका जो डायमीटर होता है, डायमीटर, आपको एक छोटा सा कॉन्सेप्ट देते हैं दोस्त, बहुत मजेदार कॉन्सेप्ट है। अगर कोई आपको पूछता है कि अगर किसी भी, किसी भी Circle का रेडियस सात सेंटीमीटर है, किसी भी Circle का रेडियस सात सेंटीमीटर है या साढ़े तीन सेंटीमीटर है या चार सेंटीमीटर है, पाँच सेंटीमीटर, छः सेंटीमीटर है, कुछ भी दिया रहे और बोलेगा उसका पेरीमीटर क्या होगा, तो आप क्या करेंगे, आप सीधे इसके फॉर्मूले पे जाएंगे और आर का वैल्यू पुट करेंगे, पाई का वैल्यू बाईस बटा सात पुट करेंगे and you will get the answer. हम एक और थोड़ा चीज बताएं, आप क्या कीजिएगा, उसके डायमीटर को लगभग एक सौ चार प्रतिशत बढ़ा दीजिएगा। कितना, one hundred four percent and you will get the answer. जैसे आप कैसे निकालेंगे उसको, एक हम निकाल के आपको दिखाते हैं, कितना बढ़िया समझ में आएगा देखिएगा। हम सात पे मान के निकालते हैं, सात पे मेरा कैलकुलेशन थोड़ा फास्ट हो जाएगा, ठीक है। मान लेते हैं सरकमफ्रेंस है सात, उसका क्या है, रेडियस है। रेडियस कितना है, radius is equal to seven centimetre. तो उसका सरकमफ्रेंस कितना हो जाएगा, टू पाई आर, इसका मतलब दो इंटू बाईस अपॉन सेवन इंटू सेवन, है ना। सात सात कट गया, बाईस दूना चौवालीस सेंटीमीटर सरकमफ्रेंस निकल गया। हम क्या बोले थे, उसके डायमीटर का, डायमीटर का लगभग कितना होता है, तीन गुना होता है। कितना होता है दोस्त, तीन गुना लगभग। तो तीन गुना कितना हो जाएगा, चौदह हो गया, सात दूना चौदह, चौदह तिया बयालीस। देखिए लगभग तीन गुना, ठीक है। देखिए मिल जाएगा लगभग, लगभग निकालेंगे तो आपका आराम से वहां तक पहुंच जाएगा, ठीक है। तो आप कैसे निकालेंगे उसको, किसी भी डायमीटर का तीन गुना कर देंगे तो आपका वो फटाक से आंसर आ जाता है दोस्त। समझ में आ रहा है? तो ऐसे करके आप निकालेंगे, इसका तीन गुना करके जैसे ही निकालेंगे, डायमीटर का तीन गुना का 104% कर देंगे, आपका लगभग एग्जैक्ट आंसर आ जाता है, ठीक है। वैसे किसी का भी आप निकाल सकते हैं। एक छोटा सा आ, कैलकुलेशन करते समय हमको ऐसे समझ में आया था तो हम आपको बता दिए। लगभग तीन गुना होता है। जब हम कैलकुलेट कर रहे थे बच्चे को पढ़ाते समय तो हमको ऐसा लगा कि नहीं लगभग तीन गुना आता है, इसलिए आपको हम बता दिए कि डायमीटर का लगभग तीन गुना होता है, एग्जैक्ट नहीं होता, लगभग होता है, उसी के थोड़ा सा आगे पीछे होता है, चार पाँच परसेंट आगे पीछे होता है, तो इसलिए हम आपको बता दिए। अब हम आगे क्या सीखेंगे, इसका थोड़ा और जानेंगे sector के बारे में। Sector कैसे निकालेंगे, और क्वेश्चन एग्जाम में आता है कि आपका दिया रहेगा, आ, क्या बोलते हैं, रेडियस दिया रहेगा और आपका पूछेगा इसका आर्क का लंबाई पूछ देता है, आर्क का लंबाई पूछेगा, कभी-कभी एरिया पूछेगा आपका, तो आप कैसे निकालेंगे। देखिए आपको हम अपने पहले वाले वीडियो में थोड़ा समझाए थे, फिर आज थोड़ा समझाते हैं, रिमाइंड करा देते हैं आपको, थोड़ा जल्दी जल्दी समझ में आएगा, ठीक है दोस्त। यहाँ देखिएगा, जैसे ये हमारा Circle है, ये हमारा sector है, और यहां पर एंगल बन रहा है थीटा। कितना बना दोस्त, थीटा एंगल बन रहा है। अब थीटा एंगल बनेगा तो क्या होगा, गीला हो जाने के कारण दोस्त थोड़ा अच्छा से नहीं इसमें दिख रहा है आपको, ठीक है। थीटा एंगल बनता है तो क्या करेंगे, अगर कोई आपसे पूछेगा इसका एरिया निकालने के लिए, क्या बोलेगा, इसका एरिया निकालने के लिए। और हम जानते हैं circle का सेंटर का एंगल कितना होता है, 360 होता है। सेंटर पर एंगल कितना बनता है, 360। तो हम इसको कैसे निकालेंगे, इसको निकालने का तरीका बताते हैं कि 360 डिग्री एंगल जब होता है तो कितना एंगल बनता है, थीटा। मतलब सेंटर पे अगर 360 डिग्री होता है तो एरिया कितना हो जाता है, अभी यहाँ पर एरिया कितना बनेगा, पाई आर square. हम इसका एरिया निकाल रहे हैं, इस शेडेड पोर्शन का हम एरिया फाइंड आउट कर रहे हैं। क्या निकाल रहे हैं, area, area of the shaded portion. तो 360 डिग्री होता है तो एरिया कितना होता है, पूरे circle का एरिया कितना होता है, पाई आर square. तो एक डिग्री का कितना बनेगा, pi r square upon 360। तो थीटा डिग्री एंगल बना ना, यहां पर कितना एंगल बना है, थीटा। तो थीटा का एरिया कितना निकलेगा, pi r square upon 360 into theta. तो इसको भी लिखते कैसे हैं, theta upon 360 into pi r square. ये इसका फॉर्मूला बन गया। तो एरिया पर क्या हो जाएगा, theta upon 360, 360 pi r square. ये एरिया निकल गया किसका, माइनर sector का, या sector का बोलेंगे तो ज़्यादा अच्छा लगेगा। अगर मेजर करने का मन करे तो ये वाला एरिया ले लीजिए, ये वाला एंगल ले लीजिए, तो इसका एरिया निकल जाएगा। क्लियर है? अगर कोई आपसे पूछे इसका आर्क निकाल के बताइए, आर्क कितना होगा, आर्क कितना होगा, तो आर्क के लिए क्या निकलता है, आर्क का फॉर्मूला क्या होगा। अब देखिए ये आर्क क्या है, ये सरकमफ्रेंस का टुकड़ा है। किसका टुकड़ा है, सरकमफ्रेंस का। तो आर्क के लिए क्या निकालेंगे, 360 डिग्री एंगल होता है तो इसका आर्क की लंबाई कितनी होती है, 2 पाई आर होती है। क्लियर है? तो जब एक डिग्री में कितना बनेगा, 2 पाई आर अपॉन 360 डिग्री। जब यहां पर थीटा डिग्री का एंगल बनेगा तो कितना आर्क होगा, तो थीटा डिग्री में कितना बनेगा, 2 pi r upon 360 into theta. अब इसको लिखेंगे कैसे, theta upon 360 into 2 pi r, यानी आर्क की लंबाई कितनी हो गई, theta upon 360 into 2 pi r. अब एक चीज याद रखिएगा, जब एरिया पूछता है तो यहां पर एरिया लिखिएगा पाई आर square, जब आर्क पूछता है तो यहां पर परिधि की लंबाई पूछ रहा है तो परिधि लिखेंगे दोस्त, ठीक है, परिधि लिखेंगे यहां पर, यहां पर क्षेत्रफल लिखेंगे। थीटा बाई 360, थीटा बाई 360 दोनों में सेम रहेगा, क्योंकि हम इसी क्षेत्र का ले रहे हैं ना, ऐसा निकालते हैं। तो क्लियर है? थोड़ा सा और आपको बता देते हैं, थोड़ा सा आपको और मजा आएगा, थोड़ा सा कॉन्सेप्ट और देते हैं। किसी भी Circle का किसी भी एक बिंदु से, किसी भी एक बिंदु से अगर एक लाइन ड्रॉ करें, इसी बिंदु से सिर्फ एक लाइन ड्रॉ करें, एक लाइन ड्रॉ, सॉरी ये तो अंदर चला आया, इसको आप समझिएगा, समझने की कोशिश कीजिए। अगर एक लाइन ड्रॉ करें इस बिंदु से, बिंदु मान लो P है, यहां का बिंदु मान लो Q है, तो Q से होकर गुजरने वाली रेखा को हम लोग क्या बोलते हैं? स्पर्श रेखा बोलते हैं, टेंजेंट बोलते हैं इसको, टेंजेंट बोलते हैं, यानी कि इसको स्पर्श रेखा बोलते हैं दोस्त। स्पर्श रेखा यानी इसको टच कर रही है ना, टच कर रही है इसको, यानी वह रेखा जो स-, स-, मतलब इस वृत्त के किसी एक बिंदु से होकर गुजरे, सिर्फ एक ही बिंदु से दोस्त, एक बिंदु से होकर गुजरे, उसको क्या बोलते हैं? टेंजेंट बोलते हैं। टेंजेंट बोलते हैं यानी कि स्पर्श रेखा बोलते हैं। और सेंटर से इस स्पर्श रेखा को मिलाने वाली जो लाइन यानी जो रेडियस होती है, इस स्पर्श रेखा पे 90 डिग्री का एंगल बनाती है। कितना का एंगल बनाती है दोस्त? 90 डिग्री का एंगल बनाती है। ये सब कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट है जो हम आपको बता दे रहे हैं। क्लियर है? इसको बोलते हैं टेंजेंट, स्पर्श रेखा बोलते हैं। और इसको जो हमारा रेडियस होता है इस स्पर्श रेखा पर परपेंडिकुलर होता है, 90 डिग्री का एंगल बनाता है दोस्त। क्लियर है? ये एक छोटा सा चीज और आपको समझना था। क्लियर है? ठीक है दोस्त, इतना हमको लगता है कि आपको समझ में आ गया होगा। इसमें अब हमारे जो भी एग्जाम में क्वेश्चन आता है इससे छूटेगा नहीं दोस्त, आपका बन जाएगा। ठीक है, तो मिलते हैं अगले वीडियो में। आपको जो भी दिक्कत होगी, पुराना वाला जो हम लोग का क्षेत्रमिति का जो, अ, वीडियो है उसको आप देखेंगे और इसको एक बार देखेंगे तो दोनों को मिलाएंगे तो आपको पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। न्यूमेरिकल बनाइएगा, जो एग्जाम में क्वेश्चन आता है उसको बनाइएगा, नहीं बनेगा कमेंट में ज़रूर डालिएगा, हम आपके लिए ज़रूर कुछ ना कुछ अगला वीडियो जैसा आप बोलेंगे वैसा हम बना देंगे दोस्त। ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक यू दोस्त।